सुप्रभात। मैं प्राध्यापक Savita Aher SVKT महाविद्यालय देवलाली कैंप, आप सभी लोगों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करती हूँ। छात्रों, पिछली तासिका में हम लोगों ने हमारा जो चतुर्थ अयन है उसका पाठ्यक्रम जाना है, साथ ही में उसका उद्देश्य भी हम लोगों ने देखा है। आज हमारी ये जो तासिका है उसकी कार्यसूची इस तरह से है: उद्देश्य, लेखक का परिचय, पत्नी कहानी की कथावस्तु और अंत में मूल्यांकन। इस तासिका का उद्देश्य है लेखक जैनेन्द्र कुमार से आप लोगों को परिचित कराना है, पति का ज़रूरत से ज़्यादा ख्याल रखने वाली पत्नी के मनोभावों से परिचित कराना है, साथ ही में स्त्री के मनोविज्ञान से भी आप लोगों को परिचित कराना है। लेखक जैनेन्द्र कुमार, इनका अल्प परिचय आपके सामने प्रस्तुत है। 1905 में इनका जन्म हुआ है। अलीगढ़, उत्तर प्रदेश, कोड़ियागंज इनका जन्म स्थान है। आपका आरंभिक नाम आनंदीलाल था। प्रारंभिक शिक्षा गुरुकुल में हुई थी। 1912 तक गुरुकुल में रहे, फिर वो बिजनौरा गए थे। आपने मैट्रिक की परीक्षा 1919 में पंजाब से दी और उच्च शिक्षा के लिए काशी विश्व हिंदू विश्वविद्यालय चले गए। 1921 में शिक्षा अधूरी छोड़कर वे असहयोग आंदोलन में भाग लेने के लिए दिल्ली आ गए। 1922-23 में व्यापार में संलग्न रहे। फिर 1923 में ही नागपुर आकर राजनीतिक पत्रों में संवाददाता का कार्य किया। राजनीतिक गतिविधियों के कारण गिरफ्तार भी हुए। इसके पश्चात जीविकोपार्जन के लिए कलकत्ता गए, लेकिन सफल नहीं हो पाए। तब उन्होंने अपना लेखन कार्य आरंभ किया। प्रेमचंद के परवर्ती उपन्यासकारों में जैनेन्द्र कुमार का विशिष्ट स्थान है। आपके उपन्यासों में मनोविश्लेषण का विशिष्ट आधार है, अतः आप मनोविश्लेषणात्मक परंपरा के प्रवर्तक माने जाते हैं। उनके कथानक में क्रांति और आतंक तत्व होते हैं। उनके पात्रों में अंदर ही अंदर विध्वंसक प्रवृत्ति विद्यमान होती है, लेकिन नारी के संपर्क में आकर उनका कोमल स्वभाव अभिव्यक्त होता है। इनकी प्रमुख कृतियाँ उपन्यास परख, सुनीता, त्यागपत्र, कल्याणी, सुखदा, विवर्त, व्यतीत। जो कहानी संग्रह है उनके शीर्षक है फांसी, वातायन, दो चिड़िया, पांचेब, जयसंधि। आज हम जिस कहानी को पढ़ने वाले हैं उस कहानी का शीर्षक है पत्नी। इस कहानी के दो प्रमुख पात्र हैं, सुनंदा और कालिंदी चरण।
जब कहानी शुरू होती है तो शुरू में ही जैनेन्द्र कुमार जी ने एक ऐसे परिवार का चित्रण किया गया है जो शहर में रहता है, लेकिन शहर में भी किसी अच्छे इलाके में इनका घर नहीं है, बल्कि एक तिरस्कृत मकान दिखाई देता है और दूसरे मंजिले पर ही रहते हैं। उस घर में रहने वाली जो स्त्री है उसकी उम्र लगभग बीस बाईस की है और जो काफ़ी चिंता में बैठी हुई है। इस घर में केवल दो प्राणी रहते हैं, अर्थात पति और पत्नी, अर्थात सुनंदा और कालिंदी चरण। सुनंदा जो है अलस भाव से बैठी हुई है, किसी बात का उसमें उत्साह नहीं है और वो अपने पति का इंतज़ार कर रहे हैं। पति महाशय कहीं बाहर गए हुए हैं। अब सुनंदा को लग रहा है कि पति जब आएंगे तो मैं उन्हें गरम गरम खाना परोसूंगी। रोटियां बेलनी है, इसलिए उसने अंगीठी जला के रखी हुई है। अंगीठी भी अभी राख होती हुई उसे नज़र आती है। वो तुरंत अपने हाथ ज़मीन पर टिकाती है और कोयले लाकर अंगीठी में डाल देती है। फिर से कोयले दहक आते हैं। लगभग बारह बज चुके हैं और उसे लगता है कि अब मुझे रोटियां बनानी ही चाहिए, पता नहीं कब तक आएंगे। और उसके मन में ये भी ख्याल आता है कि मनुष्य को अपने तबीयत की फ़िक्र होनी चाहिए। बारह बज चुके हैं लेकिन फिर भी पतिदेव नहीं आए हैं, अभी तक वो भूखे प्यासे बैठे हैं, इसी बात की उसे चिंता हो रही है। अब लगभग साढ़े बारह पौना बज चुका है और अब उसे लगता है कि अब फिर से अंगीठी बुझ जाएगी, कोयले बुझ जाएंगे और अब वो सोचती है कि नहीं, अभी मैं रोटियां बना ही दूंगी और इसलिए वो रोटियां बेलना आरंभ कर देती है। जब वो रोटियां बेल रही है तो अचानक उसे सीढ़ियों में से पैरों की आहट सुनाई देती है और फिर आहट सुनने के बाद वो देखती है तो उसके पतिदेव पधारे हैं, लेकिन वो अकेले नहीं है बल्कि उनके साथ और तीन लोग हैं, अर्थात उनके मित्र हैं। अब ये तीनों जो है ज़ोर ज़ोर से बातें कर रहे हैं। आने के बाद ये तीनों और कालिंदी चरण कमरे में जाकर बातें करते हैं। बड़ा जोश है उनमें, उत्साह के साथ बातें कर रहे हैं। भारत माता के संदर्भ में बात हो रही है कि भारत माता को आज़ाद कराना होगा, स्वतंत्रता बहुत ज़रूरी है। और ये बातें सुनने के बाद सुनंदा को लगता है कि मुझे भी इन बातों में हिस्सा लेना चाहिए, मुझे भी इन सारी बातों को समझ लेना चाहिए और इस तरह से बहस छिड़ी हुई है। भारत माता को आज़ाद कराना है, रास्ता कोई भी चलेगा, हिंसा का चलेगा, अहिंसा का चलेगा। और इस तरह से अगर बाघ के मुँह से हमें अपने आप को बचाना है तो हम लोग अहिंसा का आधार नहीं ले सकते हैं। ये बातें उनमें हो रही है और इस तरह से आतंकवादियों के बारे में लोग कहते हैं कि आतंकवादी मूर्ख होते हैं, बच्चे होते हैं, उनमें मैच्योरिटी नहीं होती है, जिन्हें जो कहना है कहे, लेकिन हम लोग आतंक का आधार लेकर ही हमारी भारत माता को आज़ाद करेंगे, ऐसी बातें कालिंदी चरण और उनके दोस्तों में हो रही है। कालिंदी चरण को अचानक ख्याल आता है कि अरे सुबह से मैंने कुछ भी नहीं खाया है, मैं भूखा हूँ, मेरे पेट में कुछ भी नहीं है। और इसलिए वो दोस्तों से पूछता है कि क्या आप लोगों ने खाना खाया है? अगर आप भूखे हो तो कहो, हम लोग अभी खाना खाते हैं। और इस तरह से ये सोचते ही कालिंदी चरण अंदर चला जाता है, जहाँ पर उसकी पत्नी सुनंदा बैठी हुई है। अब सुनंदा जो है उदास बैठी हुई है, शून्य में खोई हुई है, क्योंकि जीवन की जो हौस है वो उससे बुझती जा रही है। और फिर वो सोचती है कि मैं क्यों जी रही हूँ, पति जो है कभी मेरी तरफ ध्यान नहीं देते हैं, कभी मुझसे बात नहीं करते हैं। और इस तरह से सुनंदा जो है अपने बच्चे की याद में खो जाती है। उसका छोटा सा एक बच्चा था, लेकिन किसी कारणवश उसके बच्चे की मौत हो चुकी है। लेकिन उसे लगता है कि मेरे बच्चे की मौत के पीछे कारण मेरे पति है, क्योंकि उन्होंने लापरवाही की, उसकी तरफ कभी ध्यान नहीं दिया। और इस तरह से बच्चे की याद में वो खो जाती है। उसके बड़ी बड़ी आंखें, उसके छोटे छोटे होंठ, उसकी किलकारियाँ उसे याद आती रहती है और फिर वो थोड़ी सी रोनी हो जाती है। उसी समय कालिंदी चरण आ जाते हैं, लेकिन कालिंदी चरण की तरफ उसका ध्यान नहीं है। वो अपना चित्त बेबस करके वहाँ पर बैठी हुई है। आते ही वो अपनी पत्नी से कहते हैं कि हम चार लोग खाने वाले हैं, क्या चार लोगों का खाना तैयार है? अब जब ऐसी बात की है तो सुनंदा को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा है। उसे लगता है कि ये मुझसे क्षमा प्रार्थी जैसे क्यों बात कर रहे हैं, अगर चार लोगों को खाना है तो मुझे बताएं, मैं चार लोगों के लिए खाना बना दूंगी, लेकिन ये मुझसे अच्छे से बात नहीं कर रहे हैं। और इस तरह से सुनंदा को वो दो चार बार सुनंदा सुनंदा कहकर आवाज़ देते, लेकिन सुनंदा उनकी तरफ ध्यान नहीं देती। अब कालिंदी चरण को बड़ा गुस्सा आता है कि पत्नी ने मेरी बात का जवाब नहीं दिया, मेरे सवाल को उसने नहीं सुना। और इस तरह से सुनंदा की चुप्पी देखकर वो गुस्से में ही अपने दोस्तों के पास चले जाते हैं और अपने दोस्तों को कहती कि देखो मेरी पत्नी की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए उन्होंने आज खाना नहीं बनाया है। अगर आप चाहे तो हम लोग होटल में जाकर खाते हैं। लेकिन एक मित्र ने कहा कि नहीं, हम होटल में जाकर नहीं खाते, हम क्या करते हैं, घर पर ही मंगा लेते हैं, हम पार्सल मंगा लेते हैं। और इस तरह से जब इन चार दोस्तों ने बाहर से खाना मंगाने का निश्चय किया है, उसी समय एक घटना हो जाती है जो कालिंदी चरण को बिल्कुल अनपेक्षित है। उसी समय सुनंदा क्या करती है, एक बड़े से थाली में खाना परोस कर लेकर आती है और उन चार लोगों के बीच में रखकर चली जाती है। जब कालिंदी चरण ये देखता है तो उसे लगता है कि जैसे किसी ने मुझे काट लिया है, क्योंकि उसका झूठ वहाँ पर पकड़ा गया है। उसने कहा था कि मेरी पत्नी बीमार है, उसने खाना नहीं बनाया है। और इस तरह से दोस्त तुरंत समझ गए कि पति पत्नी में कुछ अनबन है, कुछ झगड़ा हुआ है और इसी कारण कालिंदी चरण ने ऐसा कहा था। अब कालिंदी चरण वहाँ पर निरस्त्र होने लगा है, उसके पास कोई शस्त्र नहीं बचा है और इस तरह से सुनंदा जो है खाना रखकर वहाँ से चली जाती है। अब उसके पीछे पीछे कालिंदी चरण भी चला जाता है और कहता है कि तुम्हें क्या ज़रूरत थी खाना लाने की, मैंने तुमसे कहा था तो तुम क्यों वहाँ पर खाना लेकर आई। वो ज़ोर ज़ोर से उसे बातें करता है, उसका अपमान करता है, लेकिन सुनंदा वहाँ पर चुपचाप वो सारी बातें सुन लेती है और जब सुनंदा कुछ नहीं बोलती है तो फिर से कालिंदी चरण अपने कमरे में दोस्तों के पास चले जाते हैं। वहाँ पर ये चारों लोग खाने पर बैठते हैं। तब दोस्त कहते कि अरे कालिंदी चरण, इतना खाना तो हमारे लिए काफ़ी है, हम चार लोग इसमें आसानी से अपना पेट भर सकते हैं। और इस तरह से देखिए कि सुनंदा ने अपने बारे में कुछ भी नहीं सोचा है, जितना खाना उसने बनाया था उतना सारा खाना वो अपने पति और उसके दोस्तों के लिए लेकर चली जाती है। अब चारों लोग बातचीत करते हुए वहाँ पर खाना खा रहे हैं, लेकिन एक पल के लिए भी सुनंदा के लिए कालिंदी चरण के मन में ख्याल नहीं आया है कि सुनंदा ने अपने लिए कुछ बचा के रखा होगा या नहीं, या वो भी भूखी होगी, या उसने सुबह से कुछ खाया होगा या नहीं। और इस तरह से अब उसे लगता है कि चलो जब तक इन लोगों का खाना हो रहा है तब तक मैं बर्तन मांज लेती हूँ। अब बर्तन मांजने के लिए वो चली जाती है। अब वो बर्तन मांजने के लिए शुरुआत करती है, तभी उसके मन में ख्याल आता है कि नहीं नहीं, अगर इन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने मुझे आवाज़ दी तो मुझे यहाँ तक आवाज़ नहीं आएगी, और इसीलिए वो फिर से अपने हाथ धो लेती है और फिर उस कमरे के निकट जाकर खड़ी हो जाती है, दीवार से पीठ टिकाकर खड़ी हो जाती है कि कहीं इन्हें कुछ ज़रूरत न हो। मतलब देखिए कि अपने पति का कितना ज़्यादा ख्याल सुनंदा रखती है। वैसे हर भारतीय स्त्री, हर भारतीय पत्नी ऐसी ही होती है और इसी बात का चित्रण यहाँ पर जैनेन्द्र कुमार करते हैं। जब वो खाना खा रहे हैं तो अचानक सुनंदा को लगता है कि सचमुच मैंने अच्छा काम किया है, सारा खाना मैंने इन सब लोगों को दिया है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं उसकी अंतरात्मा उससे कहती है कि कैसा पति है तुम्हारा जो तुम्हारे बारे में थोड़ा भी नहीं सोचता है। कम से कम एक बार पूछ लिया होता कि सुनंदा तुमने अपने लिए कुछ बचा के रखा या नहीं, अगर इतना भी कहते तो मुझे कितना अच्छा लगता, आज मैं भूखी रह जाती। और देखिए यहाँ पर इसकी मनस्थिति विदा हो चुकी है। एक तरफ सुनंदा को लग रहा है कि देखिए आज मैं अपने पति के लिए भूखी रहूँगी, मतलब क्या होगा, मुझे पुण्य प्राप्त होगा, क्योंकि हर पत्नी अपने पति को देवता मानती है, ईश्वर मानती है।
लेकिन देखिए, सोचने की बात है कि एक तरफ पत्नी जो है पति को परमेश्वर मानती है, लेकिन दूसरी तरफ हमें क्या दिखाई देता है कि पति अपनी पत्नी को इंसान तक नहीं समझता है, उसकी भावनाओं को नहीं समझता है, उसकी कद्र नहीं करता है और इस तरह से ये सारी बातें उसे लगती है। उसे लगता है कि मैं गुलाम हूँ क्या, मेरे पति मुझसे इस तरह से बात करते हैं, कभी मेरे बारे में नहीं सोचते हैं और अब जीने की चाह मुझ में नहीं है, ऐसा वो सोचती है। लेकिन फिर भी एक तरफ मन कठोर करने का वो निश्चय कर लेती है, लेकिन वो पूरी तरह से अपने आप को कठोर नहीं बना पाती। वहीं पर वो सुनती है। अब उसके मन में आता है कि सचमुच मेरा देश, मेरा वतन, इसे आज़ाद करना है और इस कार्य में मेरे पतिदेव खुद का योगदान दे रहे हैं, तो मुझे भी इस काम में योगदान देना चाहिए, मुझे भी आज़ादी के आंदोलन में सक्रिय योगदान देना चाहिए। इस सिलसिले में वो जब कभी अपने पति से बात करते हैं तब उसके पति कहते कि नहीं, तुम अनपढ़ हो, तुम्हें ये सारी बातें समझ में नहीं आएगी, तुम घर में रहो। और इस तरह से इसी बात पर वो सुकून मान लेती कि ठीक है, अगर पति नहीं चाहते हैं तो मैं आज़ादी के आंदोलन में अपना योगदान नहीं दूंगी। जब वो वहीं पर खड़े हैं तो अचानक दोस्त कहते हैं कि अरे भाई, अचार और हो तो मंगाओ। तब वो आवाज़ देते हैं और कहते हैं कि अचार लाओ जी। सुनंदा तुरंत अंदर जाती है और फिर अचार लेकर आती है, वहाँ पर रख देती है, फिर से वापस चली जाती है। फिर से पीठ टिका कर वो वहाँ पर सोच में पड़ी रहती है। उसके बाद अचानक उसे बड़ी स्निग्ध आवाज़ आती है कि अजी पानी लाओ। मतलब अब तक जो कालिंदी चरण है कठोर आवाज़ में बात कर रहा था, आदेश दे रहा था, लेकिन अब उसने बिल्कुल स्निग्ध वाणी में अपनी पत्नी को आवाज़ दिया और कहा कि पानी लेकर आओ। और इस तरह से सुनंदा पानी लेकर आती है। मतलब ज़रूरत से ज़्यादा ख्याल यहाँ पर सुनंदा रख रही है और यहीं पर हमारे कहानी का अंत हो जाता है। देखिए कि हम सारांश रूप में क्या कह सकते हैं कि यहाँ पर सुनंदा जो है उसके मन में अपने पति के लिए प्राथमिक स्थान है। अर्थात सुनंदा सिर्फ विचारों में और छोटी मोटी करतूत से शोर करती है, लेकिन उसका ये जो विद्रोह है बिल्कुल गंभीर नहीं है। मतलब अपने पति से वो बेहद ज़्यादा प्यार करती है, इसलिए उसके लिए गरम खाना बनाना उसका सपना होता है कि कितनी भी देर क्यों ना हो जाए, वो उसका इंतज़ार करती है और आने के बाद ही उनके लिए गरम गरम रोटियां बना देती है। अब देखिए कि यहाँ पर कालिंदी चरण भारतीय स्वाधीनता आंदोलन में सक्रिय आंदोलनकारी हमें दिखाई देते हैं, लेकिन कहानी में कालिंदी चरण का चित्रण स्वाधीनता आंदोलन के नायक के रूप में विस्तारित न होकर सुनंदा के पति के रूप में विस्तारित हुआ है।
उसकी वजह से ही कालिंदी चरण की जो विशेषता है, स्वभावगत विशेषता है, वो हमारे सामने आ जाती है और पत्नी के रूप में सुनंदा किस तरह से अपनी भूमिका निभाते हैं उसका सुंदर मानसिक चित्रण यहाँ पर जैनेन्द्र कुमार करते हैं। जैसे मैंने शुरू में ही कहा है कि स्त्रियों का मानसिक चित्रण करने में वे बड़े माहिर है और उसी तरह से सुनंदा का चित्रण भी उन्होंने बड़े अच्छे से हमारे सामने प्रस्तुत किया हुआ है। अब जो कहानी हमने पढ़ी है उस कहानी पर आप लोगों को कुछ प्रश्न दिए जा रहे हैं। प्रथम प्रश्न है, पत्नी कहानी में पत्नी का नाम क्या है? पत्नी कहानी की मूल संवेदना क्या है? विस्तार से लिखिए। तीसरा प्रश्न, कालिंदी चरण के साथ कितने दोस्त उनके घर पर आए थे? तो इन तीनों प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को लिखने हैं और उसके बाद गूगल क्लासरूम पर इन्हें सबमिट करना है। हमारी जो अगली तासिका होने वाली है उस तासिका में हम लोग अमृता प्रीतम जी का परिचय प्राप्त करेंगे और उनके द्वारा लिखी गई बेटा ये जो कहानी है उस पर हम चर्चा करेंगे। क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि ऐसा कहा जाता है कि बेटियाँ अच्छी होती है, बेटा अपनी माँ के बारे में, अपने पिता के बारे में नहीं सोचते हैं, लेकिन इस कहानी के माध्यम से एक ऐसे बेटे का चित्रण किया गया है जो अपनी सौतेली माँ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचता है, पढ़ा लिखा है। पिता जो है बुढ़ापे की अवस्था में दूसरी शादी कर लेते हैं और फिर जब सौतेली माँ घर में आ जाती है तो उसके साथ ये बेटा किस तरह से अपनी भूमिका निभाता है, इसी बात का सुंदर सा चित्रण किया गया है। इस कहानी पर हम विस्तार से अगली तासिका में चर्चा करेंगे।